Everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज का हमारा फिफ्थ लेक्चर होगा on research methodology for your upcoming University of Mumbai for your PhD entrance test 2022 session. जैसे कि आपको पता है Research Methodology पर हमने इंपॉर्टेंट MCQs डिस्कस कर लिए, काफ़ी सारे टॉपिक्स हमने कवर कर लिए प्रीवियस लेक्चर्स में। सो आज के इस टॉपिक से हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ रिसर्च यानी टाइप्स ऑफ रिसर्च हम स्टडी ही कर रहे हैं, उसमें हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट सारे टाइप्स ऑफ रिसर्च स्टडी कर लिए। और आज के इस सेशन में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Qualitative and Quantitative Research. इस टॉपिक पर हम MCQs डिस्कस करने जा रहे हैं। ये आपका आज का जो सेशन है ये पार्ट वन होगा और पार्ट टू सेशन में हमने इसी सेशन का मैंने आपको एक रिविजन करवाया है, ठीक है। तो ये सेशन को आपको अच्छे तरीके से देख लेना है। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, आपको Qualitative and Quantitative Research पर एग्जामिनेशन में आपको इस टॉपिक से कंपलसरी फोर टू फाइव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आपको इस, इस वीडियो को अच्छे तरीके से देख लेना है। और उसी के साथ साथ जैसे कि मैं आपको बता दूं, MU PET का, MU PET यानी आपके mumbai university के जो PhD entrance test के एप्लीकेशन फॉर्म अभी भी ऑनगोइंग है और लास्ट डेट है आपकी ट्वेल्थ ऑफ अगस्त 2022। उससे पहले पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर ही लेना है, जल्द से जल्द आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है। एंड देन नेक्स्ट इज, अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए आप PhD entrance test दे रहे हो तो उसके लिए आपको सिलेबस एग्जामिनेशन पैटर्न पता होना चाहिए। सो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं, यहाँ पर आपके जो MU PET यानी आपके PhD entrance test का जो पेपर पैटर्न है कुछ इस तरीके से होगा कि आपका पेपर दो पार्ट्स में डिवाइडेड होगा, पेपर वन पेपर टू। तो पेपर वन में आपको फिफ्टी MCQs पूछा जाता है, उसी तरीके से पेपर टू में भी आपको फिफ्टी MCQs पूछा जाता है। पेपर वन में आपको जो फिफ्टी MCQs है वो आपको Research Methodology पर मेनली यानी थर्टी से फोर्टी क्वेश्चंस Research Methodology और टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चंस आपको करंट अफेयर्स पर पूछा जाएगा। एंड देन रिमेनिंग फिफ्टी MCQs आपके सब्जेक्ट से स्पेसिफिक, यानी जिस भी सब्जेक्ट में आप रिसर्च कर रहे हो तो वो आपको सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा। उसके लिए आपको मास्टर्स लेवल का सिलेबस फॉलो करना है, यानी मास्टर्स में आपने जो भी स्टडी कर रखा है उसी से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एंड आपका जो पेपर वन है Research Methodology and current affairs, so यहाँ से आपको एक जनरल सिलेबस फॉलो करना है जो कि हम आपको कवर करवा देते हैं सिलेबस, जिसमें मेनली आपके types of research, meaning of research, then characteristics of research, ये एक बेसिक सिलेबस होता है Research Methodology का, वही आपको फॉलो करना है, ठीक है। तो ये आपका सिलेबस होता है और आपको इस एग्जामिनेशन को पास करने के लिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स स्कोर करना है, यानी मिनिमम आपको एग्जामिनेशन में फिफ्टी MCQs करेक्ट मार्क कर कर आना है। तो इसीलिए आपकी प्रिपरेशन के लिए हमने कंप्लीट कोर्स लेकर आए हैं और इस कोर्स में हम आपको इतना प्रिपेयर करवा देते हैं कि आपको पासिंग मार्क्स, हम आपको पासिंग मार्क्स तक हम आपको प्रिपेयर करवा देते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम आपको Research Methodology का कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। जो आपको Research Methodology है, Research Methodology पर हम आपको एक डेली डेली हमारा लाइव सेशन होता है मराठी में Research Methodology पर, जिसमें हम आपको सारा Research Methodology का सिलेबस करवाते हैं। लाइव सेशन होगा जिसमें आपके क्वेश्चंस भी डाउट्स भी पूछ सकते हो।
देन उसके बाद हम आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, नोट्स काफ़ी सिंपल लैंग्वेजेस में हैं एंड रिविजन PDF जिसमें हमने 1500 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर रखे हैं। तो ये सारा कंटेंट आपको एक ही जगह पर प्रोवाइड कर रहे हैं, काफ़ी कम फी में, 100% गारंटी वाला कोर्स है कि हमारे ही कोर्स से आपको एग्जामिनेशन में एमसीक्यूज पूछे जाएंगे और हमारे जो प्रीवियस ईयर की बैच है उसमें 98 टू 99% स्टूडेंट्स ने इस एग्जामिनेशन को हमारे ही कोर्स के थ्रू पास कर पाया था। तो आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए जल्द से जल्द कोर्स को परचेस करना है। परचेस करने के लिए स्क्रीन पर जो आपको नंबर नजर आ रहा है उस पर व्हाट्सएप के थ्रू आपको हमें कॉन्टैक्ट करना है और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हैं, जिसके लिए लिंक मैंने आपके साथ नीचे comment section as well as description box में भी शेयर कर रखा है। So that's it and let's begin with the video. मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में बता दिया कि हमारे कोर्स से रिलेटेड, सो यहाँ पर हम शॉर्ट में मैं आपको डिटेल में बता दूं, जैसे कि मैंने आपको बता दिया Research Methodology पर हम आपको कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड करते हैं, जैसे वीडियो लेक्चर्स है, थ्योरी और एमसीक्यूज दोनों वीडियो लेक्चर्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं। थ्योरी से आपके कॉन्सेप्ट्स को हम बिल्ड करवाते हैं और उसी के साथ साथ एमसीक्यूज, एमसीक्यूज से हम आपको सारे ट्रिक्स बताते हैं कि आपको किस तरीके से ट्रिक्स यूज़ कर कर एमसीक्यूज को सॉल्व करना है। नोट्स काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में नोट्स है, नोट्स में हमने ऐसे पॉइंट्स भी कवर कर रखे हैं जो कि आपके इंटरव्यू में आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। उसी के साथ साथ मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट से आपकी प्रैक्टिस होती रहती है, आपको पता लगता है कि आपकी कितनी प्रिपरेशंस हुई है, कितनी और आपकी प्रिपरेशंस बाकी हैं। एंड 1500 प्लस MCQs रिविजन PDF, जिसमें इस PDF में हमने 1500 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर कर रखे जो कि सेंट्रल और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में पूछे ही गए थे। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस कंटेंट से ही, अ, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बता दिया 100% गारंटी के साथ कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करते हैं। सो आपको, अ, आपको सारी आपकी पास करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी होती है, तो आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए आपकी प्रिपरेशंस को स्टार्ट करनी है। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आपको व्हाट्सएप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है, नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा, याद रखिएगा व्हाट्सएप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है। और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने की लिंक मैंने आपके साथ comment section as well as description box में भी प्रोवाइड कर रखी है, जिससे कि आप वन क्लिक में ही वहाँ से हमारे ऐप के पर वन क्लिक पर से ही हमारे स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर पाओगे। So that's it and let's begin with the video.
A systematic investigation of phenomena by gathering quantifiable data and performing statistical and mathematical analysis. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सी रिसर्च ऐसी होती है जिसमें आप सिस्टमैटिक वे से इन्वेस्टिगेशन परफॉर्म करते हो, देन उस रिसर्च में आप जो भी डेटा कलेक्ट करते हो वो क्वांटिफिएबल डेटा होता है, मीन्स नंबर्स के फॉर्म में आपके पास डेटा होगा, एंड उस रिसर्च में आप statistical and mathematical analysis perform करते हो। तो, अ, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है ये रिसर्च कौन सी रिसर्च होगी। अब हम ऑप्शंस देखेंगे। ऑप्शन ए आपको यहाँ पर गिवन है Qualitative research. Qualitative research क्या होती है? जैसे नेम में मीनिंग है जो क्वालिटी बताए। अब Qualitative research में रिसर्चर जो भी डेटा कलेक्ट करते हैं जो भी डेटा रिसर्चर कलेक्ट करेंगे वो नंबर्स के फॉर्म में नहीं होगा बल्कि वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में होगा। अब Qualitative research में रिसर्चर जो भी डेटा कलेक्ट करते हैं वो डेटा इंटरव्यूज, ऑब्जर्वेशंस, ये सारे मेथड्स परफॉर्म कर कर Qualitative research में डेटा कलेक्ट किया जाता है। अब मान लो मैंने एक इंटरव्यू, इंटरव्यू रखा है और उस इंटरव्यू में मैंने लोगों से फिल्म का रिव्यू जाना है कि वो फिल्म कैसे थी, उस फिल्म में एक्शन सीन्स कैसे थे, वो फिल्म की क्वालिटी अच्छी थी या नहीं अच्छी थी, या फिर उस फिल्म में जो भी एक्ट्रेस एक्टर्स थे उनकी एक्टिंग कैसी थी। तो मैं ये फिल्म का रिव्यूज लूंगी। सो रिव्यू जो मुझे मिलेंगे फिल्म के रिव्यूज वो मुझे वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में मिलेंगे, ना कि मुझे नंबर्स के फॉर्म में मिलेंगे। सो रिमेंबर Qualitative research में आपके पास जो भी डेटा होता है वो वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में होता है, ना कि नंबर्स के फॉर्म में। लेकिन इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि quantitative data, quanti sorry quantifiable data, quantifiable data वो डेटा होता है जो क्वांटिटी बताए, जो नंबर को रिप्रेजेंट करे। बस Qualitative research में आपके पास जो भी डेटा होता है वो वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में होता है, ना कि नंबर्स के फॉर्म में। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B quantitative research. जैसा आप नेम में ही मीनिंग पता चल रहा है आपको, Quantitative जो क्वांटिटी बताए और जो नंबर्स बताए। तो Quantitative research में आपके पास जो भी डेटा होता है वो डेटा नंबर्स के फॉर्म में होता है। सो, आपके पास Quantitative research में जो भी डेटा होगा वो नंबर्स के फॉर्म में होगा। अब नंबर्स के फॉर्म में कैसे डेटा होगा? अब मान लो आपने अमेज़न से या फिर कोई भी वेबसाइट से आपने एक प्रोडक्ट परचेस किया। अब आपने प्रोडक्ट जो परचेस किया सो आपको आप देखते हो वहां पर आपको फाइव स्टार देना होता है उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को। सो यहाँ पर जब किसी लोगों ने कोई लोगों ने प्रोडक्ट परचेस किया है किसी वेबसाइट से, सो उसको स्टार्स देना पड़ता है ये देखने के लिए वो प्रोडक्ट कितना अच्छा है, वो प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी है। सो रिसर्चर क्या करेंगे यहाँ पर फाइव स्टार्स देखेंगे कि फाइव स्टार्स कितने लोगों ने दिया उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को, फोर स्टार्स कितने लोगों ने दिया। ओके, सो यहाँ पर ये रिसर्चर इसके थ्रू डेटा कलेक्ट करेंगे Quantitative research में। देन अब इस डेटा को कैसे एनालाइज करेंगे, through statistical and mathematical analysis के थ्रू। ओके, अब जैसे मैंने स्टैटिस्टिकल और मैथमेटिकल एनालिसिस परफॉर्म करा और मैंने यहाँ पर एक पाई चार्ट ड्रॉ किया, जो कि आप बोल सकते हो इसको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। तो यहाँ पर मैंने ये देखा कि इस पर्टिकुलर जो प्रोडक्ट आपने परचेस किया था, इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को फाइव स्टार कितने लोगों ने दिया। अब मान लो इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को 90% लोगों ने फाइव स्टार दिया, 70% लोगों ने फोर स्टार दिया। ओके, तो।
जैसे मैं यहाँ पर देखूंगी और कि थ्री थ्री स्टार्स कितने लोगों ने दिया, देन टू स्टार्स कितने लोगों ने दिया। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर 90% लोगों ने इस प्रोडक्ट को फाइव स्टार दिया है, दैट मीन्स कि प्रोडक्ट बहुत अच्छा है। तो Quantitative research में जैसे आप देख रहे हो 90% जो कि आपके पास नंबर्स में कोई डेटा है। सो Quantitative research में आपको ये याद रखना है जो भी आपके पास डेटा होता है वो क्वांटिफिएबल डेटा होता है, दैट मीन्स वो नंबर्स के फॉर्म में डेटा होता है। That's why for this question option B here is the right answer, quantitative research. Quantitative research की ये करेक्ट डेफिनेशन होगी। Option B here is the right answer. Next, dash research is the process of collecting, analyzing and interpreting non-numerical data. इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि ऐसी कौन सी रिसर्च होती है जिसमें आप डेटा कलेक्ट करते हो, उस डेटा को एनालाइज करते हो और उस डेटा पर कुछ कंक्लूजन फाइंड आउट करते हो, और उस रिसर्च में आपके पास जो भी डेटा होगा वो नॉन न्यूमेरिकल डेटा होगा। नॉन न्यूमेरिकल डेटा मीन्स ऐसा डेटा जो नंबर्स के फॉर्म में नहीं होगा। सो, वो रिसर्च कौन सी होंगे हमें ये फाइंड आउट करना है। सो, अब हम ऑप्शंस देखेंगे, पहले हम ऑप्शन बी देखेंगे, Quantitative research. Quantitative research जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में ही बताया था, Quantitative research क्या होती है जिसमें आपके पास जो डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में होता है, ना कि टेक्स्ट और वर्ड के फॉर्म में नहीं होता है। सो Quantitative research में आपके पास जो भी डेटा होगा वो नंबर्स के फॉर्म में होगा, वो क्वांटिफिएबल डेटा होगा जिसको आप काउंट कर सकते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा, बिकॉज इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि कौन सा ऐसा डेटा होता है जो नॉन न्यूमेरिकल डेटा होता है। नॉन न्यूमेरिकल जो नंबर्स के फॉर्म में नहीं होगा वो डेटा किस रिसर्च में होता है आपके पास, Qualitative research. अब Qualitative research क्या होती है? Qualitative research वो रिसर्च होती है जिसमें रिसर्चर डेटा कलेक्ट करते हैं in the form of words और यू कैन से टेक्स्ट के फॉर्म में डेटा को कलेक्ट करेंगे, और वो डेटा रिसर्चर जो भी डेटा कलेक्ट कर रहे हैं वो रिसर्चर अपने ऑब्जर्वेशंस और इंटरव्यू परफॉर्म कर कर उस डेटा को कलेक्ट करेंगे। अब जैसे मान लो रिसर्चर ने यहाँ पर डेटा कलेक्ट कर लिया, तो रिसर्चर ने ऑब्जर्व किया यहाँ पर कि जिन जिन लोगों ने अपने हैंड वॉश किए हैं उनमें कोविड स्प्रेड नहीं हुआ है, उनको कोविड डिसीज नहीं हुई है। अब रिसर्चर ने यहाँ पर डेटा कलेक्ट करा, देन उन लोगों को ऑब्जर्व किया, जो भी लोग अपने हाथ वॉश कर रहे थे उनमें कोविड स्प्रेड कम हो रहा था, उनमें कोविड स्प्रेड नहीं हो रहा था और यू कैन से कम हो रहा था। सो, ये रिसर्चर ने एक पैटर्न देखा, तो डेटा कलेक्ट करा और रिसर्चर ने एक पैटर्न फॉलो करा कि ये देखा कि अगर जिन जिन लोगों ने अपने हैंड वॉश किए उनमें कोविड स्प्रेड कम हो रहा, जिन जिन लोगों ने अपने हैंड वॉश नहीं किए हैं उनमें कोविड स्प्रेड ज्यादा हो रहा। तो यहाँ पर रिसर्चर ने एक पैटर्न फॉलो करा, उन लोगों को ऑब्जर्व किया, देन उस पैटर्न पर एक जर्नल थ्योरी दी।
उस पैटर्न पर एक जर्नल थ्योरी दी। अब रिसर्चर ने ये जो थ्योरी डेवलप करी, ये जो थ्योरी होगी ये वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में होंगी, ना कि नंबर्स के फॉर्म में होंगी। इसलिए Qualitative research में जो भी रिसर्चर के पास डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में नहीं होता है, बल्कि वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में होता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, qualitative research. This is the definition of qualitative research. Next question, arrange the following steps of quantitative research in correct order. First hypothesis, second theory, then third confirmation and last is observations. इस क्वेश्चन में आपको Quantitative research के कुछ स्टेप्स गिवन है और हमें उन स्टेप्स को करेक्ट ऑर्डर में प्लेस करना है। अब Quantitative research में आपके पास जो भी डेटा होगा वो आपके पास ऑलरेडी प्रेजेंट होगा, आपको कोई डेटा कलेक्ट नहीं करना होता है। आपके पास थ्योरी ऑलरेडी पहले से अवेलेबल होंगी, आपको बस उस थ्योरी को प्रूव करना होता है whether the theory is correct और इनकरेक्ट। सो आप, आपके पास एक थ्योरी है कि एक मेडिसिन है, वो मेडिसिन कैंसर को क्योर कर रही है, आपके पास ये एक थियोरी है। अब वो कोई भी मेडिसिन हो सकती, कोई भी फील्ड की मेडिसिन हो सकती, वो कैंसर को क्योर कर रही है। आपके पास ये थ्योरी ऑलरेडी प्रेजेंट है। देन आप क्या करोगे, इस थ्योरी पर हाइपोथेसिस ले डाउन करोगे। अब हाइपोथेसिस कैसे ले डाउन करोगे, आप बोलोगे कि जो मेडिसिन है ये एक्स वाई जेड एक मेडिसिन है, हो सकता है ये कैंसर को क्योर करे। तो आप हाइपोथेसिस ले डाउन कर कर आपने जो भी हाइपोथेसिस ले डाउन करा है उस हाइपोथेसिस को आप ऑब्जर्व करोगे और उसको एनालाइज करोगे। देन ऑब्जर्वेशंस और एनालिसिस के एनालिसिस के बेसिस पर आप उस थ्योरी को प्रूफ करोगे और यू कैन से उस थ्योरी को कंफर्म करोगे कि थ्योरी जो है ये सही थ्योरी थी, ये जो मेडिसिन है एक्स वाई जेड अगर कोई मेडिसिन है वो सही में कैंसर को क्योर कर रही है। तो आपने क्या करा, पहले आपके पास ऑलरेडी एक थ्योरी प्रेजेंट थी, देन उस थ्योरी पर हाइपोथेसिस ले डाउन करा। हाइपोथेसिस ले डाउन करने के बाद आपने ऑब्जर्व किया उस उस हाइपोथेसिस को, आपने एनालाइज किया। ऑब्जर्वेशंस और एनालिसिस के बेसिस पर आपने कैसा ऑब्जर्व किया यहाँ पर कि आपने ये देखा, आपने कुछ लोगों को मेडिसिन दी और देखा कि उनमें कैंसर क्योर हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। सो, इस तरीके से जिन जिन लोगों ने मेडिसिन ली होगी उनमें कैंसर क्योर हो गया होगा। तो आपने इस तरीके से एक पैटर्न देखा, आपने उन लोगों को ऑब्जर्व किया, देन अपने ऑब्जर्व के और एनालिसिस के बेसिस पर आपने ये कंफर्म किया कि ये एक्स वाई जेड अगर मेडिसिन आप लेते हो तो आपको कैंसर, आपकी जो कैंसर डिसीज है वो क्योर हो जाएगी। सो, इस तरीके से आप Quantitative research में कुछ स्टेप्स फॉलो कर कर उस पर्टिकुलर थ्योरी को प्रूफ करते हो और कंफर्म करते हो। दैट्स वाई ये जो ऑर्डर आपको गिवन है वो आपके ऑप्शन डी में गिवन है। पहले आप थ्योरी थ्योरी आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल होती है, देन उस पर आप हाइपोथेसिस ले डाउन करोगे, देन ऑब्जर्वेशंस करोगे, उस हाइपोथेसिस को एनालाइज करोगे एंड लास्ट उस हाइपोथेसिस को कंफर्म कर दोगे और वो थ्योरी आपकी प्रूफ हो जाएगी। That's why here correct option is option D, second, first, fourth and last three. Next, all the following are the part of a quantitative research strategy except. इस क्वेश्चन में आपको फाइंड आउट करना है कि हमें किन ऑप्शन में Qualitative research से रिलेटेड ऑप्शन और Qualitative research के मेथड से रिलेटेड ऑप्शन नहीं गिवन है। सब हम ऑप्शंस देखेंगे। Option A structured tool. Structured tool क्या होता है? जैसे हमने अभी देखा Qualitative research में आप कुछ स्टेप्स परफॉर्म करते हो और उसके थ्रू आप आपकी थियोरी को प्रूव करते हो। सो Qualitative research ऐसी रिसर्च होती है जो प्री प्लान्ड होती है, आप पहले से ही हर एक चीज प्लान कर लेते हो। मैं इस तरीके से अपने रिसर्च में रिस्पोंडेंट से रिस्पॉन्स लूंगा, मैं इन इन क्वेश्चंस पे ये ये क्वेश्चन मैं खुद पहले से ही प्रिपेयर करके रिस्पोंडेंट को क्वेश्चंस दूंगा और उसके थ्रू उन्हें अपना उनका रिस्पॉन्स जानूंगा। सो स्ट्रक्चर्ड होता है Qualitative research आपकी स्ट्रक्चर्ड होती है, मीन्स आप फॉलोइंग स्टेप्स परफॉर्म करते हो, कुछ प्रिंसिपल्स परफॉर्म करते हो और पहले से ही सब कुछ प्लानिंग कर लेते हो। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा, quantitative research is structured tool. Then option B close ended questions. अब क्लोज एंडेड क्वेश्चंस क्या होते हैं? अब मान जैसे एमसीक्यूज, एमसीक्यूज में क्या होता है, आपको पहले से ही क्वेश्चंस देते हैं, पहले से ही आपको क्वेश्चन देंगे और उसमें फोर ऑप्शंस होंगे और जो करेक्ट होगा आपको कोई एक ही आंसर चूज करना होता है। एमसीक्यूज हो गए, सर्वे क्वेश्चंस हो गए, रिस्पोंडेंट्स है, जैसे कोई कंपनी है अपने प्रोडक्ट के बारे में रिस्पॉन्स ले रही है कि हमारे एम्प्लॉयज कैसे है, हमारी सर्विस कैसी है, प्रोडक्ट की क्वालिटीज कैसी है। सो क्लोज एंडेड क्वेश्चंस में पहले से ही क्वेश्चंस अवेलेबल होते हैं, आपको बस यस नो टाइप में आंसर करना होता है और एमसीक्यूज होते हैं उस क्वेश्चन में, उसे हम कहते हैं close ended questions. So close ended questions जैसा कि हमने देखा Qualitative research में हर एक चीज पहले से प्लान्ड होती है। रिसर्चर अगर किसी से रिस्पॉन्स भी ले रहे हैं तो वो जो क्वेश्चन उनको देंगे वो पहले से ही डिसाइड कर लेंगे कि मैं ये ये क्वेश्चन अपने रिस्पोंडेंट से रिस्पोंडेंट्स को दूंगा और उससे उनका रिस्पॉन्स कलेक्ट करूंगा। सो Qualitative research में आप क्लोज एंडेड क्वेश्चंस के थ्रू रिस्पोंडेंट से रिस्पॉन्स लेते हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। Then option C experiments. Experiments quantitative research में आप एक्सपेरिमेंट्स भी परफॉर्म करते हो। जैसे हमने देखा आपके पास थियोरी ऑलरेडी प्रेजेंट होती है, उस थियोरी को आप Qualitative research में प्रूफ करने की कोशिश करते हो। अगर आपके पास कोई थियोरी ऑलरेडी प्रेजेंट है, आपको उस थियोरी को प्रूफ करना है, तो आप एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करोगे। आप उस थियोरी को हाइपोथेसिस ले डाउन करके ऑब्जर्व करोगे। तो यहाँ पर आप Qualitative research में एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करते हो और उस थ्योरी को प्रूफ कर लेते हो। सो ये ऑप्शन सी भी it is related with quantitative research. Then option D open ended surveys. Open ended surveys क्या होता है, जिसमें आप, अ, MCQs yes no type questions नहीं पूछ सकते हो और ना ही आपके ओपन एंडेड सर्वेज में कोई चीज पहले से प्लान्ड होती है, आप पहले से कोई क्वेश्चन प्लान कर कर नहीं जाते हो। अब मान लो मुझे, अ, फिल्म का रिव्यू लेना है किसी से, मैं फिल्म का रिव्यू ले रही हूँ। तो फिल्म का अगर मैं रिव्यू ले रही हूँ तो अगर मैं कोई पर्सन है उससे मैं एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ, उसने जो भी आंसर किया उसके बेसिस पर मेरा सेकेंड क्वेश्चन होगा। मैं यहाँ पर कोई भी चीज पहले से प्लान नहीं करती हूँ। सो ओपन एंडेड क्वेश्चन में आप जो भी रिस्पोंडेंट से रिस्पॉन्स लेंगे वो वन वर्ड और कोई नंबर्स के फॉर्म में नहीं होगा, बल्कि आपको टेक्स्ट के फॉर्म में या फिर you can say words के फॉर्म में मिलेगा। एक वर्ड नहीं होगा, वो वर्ड्स के फॉर्म में मिलेगा, टेक्स्ट के फॉर्म में मिलेगा। तो इससे हमें ये पता चलता है कि ओपन एंडेड सर्वे जो है it is related with qualitative research not with quantitative research. That's why यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, open ended surveys. Next, experimental research is part of which type of research. इस क्वेश्चन में आपको फाइंड आउट करना है कि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो होती है वो कौन सी रिसर्च की टाइप होती है और पार्ट होता है। सो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो होती है आपकी वो Qualitative research की एक टाइप होती है। सो Qualitative research और एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, इन दोनों रिसर्च में भी एक कॉमन चीज ये है कि आपको पता है Qualitative research भी स्ट्रक्चर्ड होती है एंड आपकी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च ये भी रिसर्च स्ट्रक्चर्ड होती है। देन आपके पास एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में जो भी डेटा पहले से ही अवेलेबल होता है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में और उस डेटा को आप हाइपोथेसिस ले डाउन करके उस डेटा को प्रूफ करते हो। उसी तरीके से Quantitative research में भी आपके पास ऑलरेडी डेटा अवेलेबल होता है, थ्योरी पहले से ही प्रेजेंट होती है, उस थ्योरी को आपको हाइपोथेसिस ले डाउन कर कर प्रूफ करना होता है। देन एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आप cause and effect relationship find out करते हो between independent variable and dependent variable. आप ये देखते हो कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल का क्या इफेक्ट हो रहा है डिपेंडेंट वेरिएबल पर। तो ये सारी चीजें एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में और Quantitative research में कॉमन होती है। तो experimental research and quantitative research में आपके पास जो भी डेटा होता है आप उस डेटा पर हाइपोथेसिस ले डाउन कर कर उस डेटा को प्रूव करने की कोशिश करते हो। एंड ये दोनों भी रिसर्च में एक्सपेरिमेंटल एंड Quantitative research में आप जो भी आप पहले से ही प्लान कर लेते हो, आपके पास हर एक चीज स्ट्रक्चर्ड होती है, आप कुछ स्टेप्स परफॉर्म कर कर उस रिसर्च को परफॉर्म करते हो। दैट्स वाई Quantitative research का एक्सपेरिमेंटल रिसर्च एक टाइप होती है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। Then option A qualitative research. Qualitative research unstructured होती है, मीन्स यहाँ पर आप कोई स्ट्रक्चर फॉलो नहीं करते, आप कोई स्टेप्स फॉलो नहीं करते, आप रैंडमली रिसर्च परफॉर्म करते हो। आप कहीं से भी कैसे भी आप रिसर्च परफॉर्म करते हो, आप कहीं से भी आपको डेटा मिल रहा है, आप उसी तरीके से रैंडमली आप आपके रिसर्च में, Qualitative research में डेटा को कलेक्ट करते हो। बट Quantitative research स्ट्रक्चर होती है and experimental research is also structured. That's why यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B, quantitative research. Next, the qualitative research is usually, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि Qualitative research कौन सी नेचर की होती है, कि Qualitative research डिडक्टिव होती है या फिर इंडक्टिव होती है। सो रिमेंबर, Qualitative research आपकी इंडक्टिव नेचर की होती है। अब इंडक्टिव नेचर क्या होता है, जैसे मैंने आपके साथ पहले भी डिस्कस किया था, Qualitative research जो होती है, Qualitative research में आप ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर एक जर्नल थियोरी देते हो। ओके, आपको ये याद रखना है, आप Qualitative research में ऑब्जर्वेशंस के थ्रू एक जर्नल थ्योरी देते हो। आप अपने कैसे ऑब्जर्वेशन किया, मान लो आपने ये देखा कि जो भी लोग स्मोकिंग करते हैं उनको लंग की प्रॉब्लम होती है और you can say lung cancer होता है उनमें। अब जो भी स्मोकिंग कर रहा है, जो भी पर्सन स्मोकिंग कर रहा है, उनका लंग अफेक्ट हो रहा है, रिसर्चर ने ये ऑब्जर्व किया और ये ऑब्जर्व कर कर रिसर्चर ने एक जर्नल थियोरी दे दी। सो, इसी तरीके से ये जो थियोरी बन गई, इस थियोरी का यूज करते हुए डिडक्टिव नेचर जो होता है इसमें रिसर्चर इस थियोरी को प्रूव करते हैं। तो रिमेंबर, आपकी जो Qualitative research होती है वो आई पी जी होती है। I means inductive, P means particular observation. आपने कुछ ऑब्जर्वेशन किया, आपने एक पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशन ये किया कि जो भी लोग स्मोकिंग कर रहे हैं उनमें उनका लंग अफेक्ट हो रहा है या फिर उनको लंग कैंसर हो रहा है, और उसी ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर आपने एक जर्नल थ्योरी दे दी। अब इस जर्नल थ्योरी को आप डिडक्टिव अप्रोच में प्रूव करते हो। अब डिडक्टिव क्या होती है आपकी? डिडक्टिव नेचर जो भी होती है वो होती है आपकी Quantitative research. डिडक्टिव अप्रोच आपकी Quantitative research होती है। अब Quantitative research में डिडक्टिव अप्रोच क्यों होता है? क्योंकि हम उस थियोरी, जनरल थ्योरी को हम Quantitative research में प्रूव करते हैं। तो Quantitative research आपकी डिडक्टिव नेचर की होती है। सो आपको इस तरीके से याद रखना है डी जी पी। आप जनरल ऑब्जर्वेशंस जो और you can say journal theory से उस थियोरी को प्रूव करते हो, ऑब्जर्वेशन करते हो, ऑब्जर्वेशन से जर्नल थियोरी डेवलप करते हो और जर्नल थियोरी से उस थियोरी को प्रूव करते हो। सो Qualitative research आपकी इंडक्टिव होती है एंड Quantitative research आपकी डिडक्टिव नेचर की होती है। That's why here correct option is option B, inductive in nature. Next question.
Qualitative research has all the following characteristics except. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि Qualitative research के कैरेक्टरिस्टिक्स हमें किन ऑप्शन में गिवन नहीं है। तो पहले हम ऑप्शन सी देखेंगे, develop theory about phenomena. So yes, qualitative research theory develop करती है। अब जैसे हमने देखा था प्रीवियस क्वेश्चन में, Qualitative research जो होती है आपकी आईपीजी होती है, मींस इंडक्टिव नेचर की होती है, जहाँ पे आप पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर आप जर्नल थ्योरी डेवलप करते हो। अब आपने ये देखा कि जिन जिन लोगों ने अपने हैंड वॉश किया है उनमें कोविड स्प्रेड कम हुआ है और नहीं हुआ है। अब आपने ये ऑब्जर्व किया, इतने लोगों का आपने अपने आ, इतने लोगों को ऑब्जर्व किया, बहुत सारे लोगों को आपने ऑब्जर्व किया और ये देखा कि जिन जिन लोगों ने अपने हैंड वॉश किए हैं उनमें कोविड स्प्रेड कम हुआ है। तो उसके बेसिस पर आपने अपने ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर एक थ्योरी प्रूफ करी। सो Qualitative research की एक कैरेक्टरिस्टिक्स होती है और जो फीचर होता है जिसमें आप थ्योरी डेवलप करते हो। दैट्स वाई आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। Then option B, collection of non numerical data. तो ये भी आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। This is also a characteristics of qualitative research. So qualitative research में आपके पास जो भी डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में नहीं होता है, बिकॉज Qualitative research में आपकी कोई सी किसी चीज की आप क्वालिटी बताते हो। सो आपके पास Qualitative research में जो भी डेटा होता है वो वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में होता है और ना कि नंबर्स के फॉर्म में होता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट है और this is the characteristics of qualitative research. But इस क्वेश्चन में आपको पूछा गया कि कौन से ऑप्शन में आपको Qualitative research की कैरेक्टरिस्टिक गिवन नहीं है except. Okay, so option B और सी में दोनों में ऑप्शन में आपको Qualitative research के कैरेक्टरिस्टिक्स गिवन है। दैट्स वाई आपका यहाँ पर ऑप्शन बी और सी दोनों भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option A, used when great deal is already known about topic of interest. अब, अब आपकी रिसर्च में आप जो भी टॉपिक पर रिसर्च कर रहे हो, तो मान लो उस पर आपको पहले से ही ऑलरेडी इंफॉर्मेशन आपको पता है, पहले से ही आपके पास थियोरी प्रेजेंट है, आपको पहले से ही कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन पता है उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। तो ये कौन सी रिसर्च का कैरेक्टरिस्टिक्स हो जाएगा आपका Quantitative research, because quantitative research में आपके पास पहले से ही डेटा और पहले से ही थियरी अवेलेबल होती है, आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक और फिनोमेना के बारे में ऑलरेडी आपको पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है। So this is the characteristics of quantitative research, not qualitative research. So यहाँ पर आपका ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा, used when great deal is already known about the topic of interest. Next, research can be classified on the basis of. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है रिसर्च को कौन से बेसिस पर क्लासिफाइड किया गया है। सो अब हम ऑप्शंस देखेंगे। आपको ऑप्शन ए गिवन है ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव्स क्या होता है? गोल।
और यू कैन से एम कि उस पर्टिकुलर रिसर्च का गोल क्या है, आप वो रिसर्च करना क्यों चाहते हो, आपको रिसर्च क्यों करना है, क्या वो उस रिसर्च के जो रिजल्ट्स आएंगे वो सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल होंगे या फिर नहीं। तो जो रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स के बेसिस पर क्लासिफाई किया गया वो रिसर्च आपकी है applied research, experimental research and exploratory research and so on. ऐसे बहुत सारे रिसर्च है जो आपके ऑब्जेक्टिव्स के बेसिस पर क्लासिफाई किया। अब अप्लाइड रिसर्च क्या होती है? अप्लाइड रिसर्च जिसमें आप कोई स्पेसिफिक और कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम को आप सॉल्व करते हो और कोई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को आप सॉल्व करते हो अप्लाइड रिसर्च में। तो ये एम होता है अप्लाइड रिसर्च का। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च का एम क्या होता है? जिसमें आप cause and effect relationship find out करते हो between independent and dependent variable. Exploratory research में आप क्या करते हो? ऐसी प्रॉब्लम जो कि वेल डिफाइंड नहीं है उसको आप उस प्रॉब्लम को आप डिफाइन करते हो। सो ऑब्जेक्टिव्स के बेसिस पर भी रिसर्च को क्लासिफाई किया जाता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B process. तो प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। प्रोसेस के बेसिस पर भी रिसर्च को क्लासिफाई किया गया है। सो प्रोसेस के बेसिस पर जिस रिसर्च को क्लासिफाई किया गया है वो है आपकी qualitative research and quantitative research. अब Qualitative research क्या होती है? Qualitative research जिसमें आपके पास जो भी डेटा होता है वो टेक्स्ट और वर्ड्स के फॉर्म में होगा, और Qualitative research में आप आपके ऑब्जर्वेशंस और इंटरव्यूज परफॉर्म कर कर एक जर्नल थ्योरी डेवलप करते हो। Quantitative research क्या होता है? जिसमें आपके पास जो भी डेटा होगा वो क्वांटिटी और या फिर नंबर्स के फॉर्म में होगा, और Quantitative research में आपके पास ऑलरेडी थ्योरी अवेलेबल होती है, आप उस थ्योरी पर हाइपोथेसिस ले डाउन कर कर उस थ्योरी को ऑब्जर्व करते हो, उस हाइपोथेसिस को ऑब्जर्व करोगे और एनालाइज करोगे और अपने ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर उस थ्योरी को प्रूव करोगे। सो प्रोसेस के बेसिस पर जिन रिसर्च को क्लासिफाई किया गया है वो है आपकी qualitative and quantitative research. So yes, आप रिसर्च को ऑब्जेक्टिव्स और बेसिस ये दोनों भी बेसिस पर क्लासिफाई करते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C, both A and B are correct. Moving on to the next question, which research is used to prove theory. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कौन से रिसर्च में हम थ्योरी को प्रूव करते हैं। सो अब हम ऑप्शंस देखेंगे। Option A qualitative research. Qualitative research में हम किसी भी थ्योरी को प्रूफ नहीं करते हैं, बल्कि पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर जनरल थ्योरी डेवलप करते हैं, ना कि कोई थ्योरी को प्रूव करते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। देन हम ऑप्शन सी देखेंगे, फंडामेंटल रिसर्च। फंडामेंटल रिसर्च में researcher new theory, new concept और न्यू आइडियाज डेवलप करते हैं ताकि वो अपनी क्यूरियोसिटी को फुलफिल कर सके।
और फंडामेंटल रिसर्च में भी रिसर्चर किसी भी थ्योरी को प्रूफ नहीं करते। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D exploratory research. Exploratory research में रिसर्चर किसी भी प्रॉब्लम को जो कि वेल डिफाइंड नहीं होती है उस प्रॉब्लम को डिफाइन करते हैं, उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करते हैं, उस प्रॉब्लम को एग्जामिन करते हैं, ना कि कोई किसी भी थ्योरी को प्रूव करते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन भी आपको गिवन है Quantitative research. यस, यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा बिकॉज Quantitative research में आप जनरल थ्योरी जो डेवलप कर लेते हो उस थ्योरी को प्रूफ करते हो आप Quantitative research में। सो Quantitative research ऐसे रिसर्च होती है जिसमें आप थ्योरी को प्रूफ करते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B quantitative research. Next question, ethnographical research is a type of. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि इथनोग्राफिकल रिसर्च कौन से स्टडी का टाइप होती है। अब इथनोग्राफिकल रिसर्च होती क्या है, पहले आपको ये फाइंड आउट करना है कि इथनोग्राफिकल रिसर्च वो रिसर्च होती है जो कल्चर्स के बारे में स्टडी करती है और कल्चर्स के बारे में इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग करवाती है। अभी हमें ये फाइंड आउट करना है कि मुझे ये देखना है कि इंडियन कल्चर्स कैसा होता है, इंडियन इंडिया के लोग कैसे होते हैं, वो कौन से वे से अपनी लाइफ को स्पेंड करते हैं, उनका ईटिंग हैबिट कैसा है, उनकी म्यूजिक कैसी है और वो किस तरीके से उनका आर्ट कैसा है, ये सारी चीजें उनके जो भी इंडिया में जैसे भी लोग रह रहे हैं, अपनी लाइफ स्पेंड कर रहे हैं, तो उनका वे, उनका, उनके बारे में अंडरस्टैंड करना, उनका कल्चर जानने के लिए हम इथनोग्राफिकल रिसर्च का यूज करेंगे। सो इथनोग्राफिकल रिसर्च में आप ऑब्जर्व करते हो लोगों को उस पर्टिकुलर कल्चर में और इंडिया में जाकर उन लोगों को ऑब्जर्व करोगे, उन लोगों का इंटरव्यू लेंगे और उनके बेसिस पर आप थ्योरी डेवलप करोगे। सो, इसी तरीके से हम Qualitative research में और क्वालिटेटिव स्टडी में आप पहले ऑब्जर्व करते हो, इंटरव्यूज लेते हो और उसकी बेसिस पर एक थ्योरी डेवलप करते हो। So ethnographical research is a type of qualitative study. So ethnographical research ये आपकी क्वालिटेटिव स्टडी का टाइप होती है। देन यहाँ पर आपको ऑप्शन ए गिवन है क्वांटिटेटिव स्टडी। Quantitative स्टडी में आपके पास पहले से ही डेटा होता है, पहले से ही थ्योरी होती है, बस आपको उस थ्योरी को प्रूफ करना होता है डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स फॉलो कर कर। सो यहाँ पर आप Quantitative research में कोई भी चीज को ऑब्जर्व नहीं करते हो, दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C historical study. Historical study क्या होती है, जिसमें आप पास्ट इवेंट के बारे में स्टडी करते हो। अब पास्ट इवेंट कैसे हो सकते हैं, इंडियन हिस्ट्री, वर्ल्ड हिस्ट्री, जैसे आपने आपके हिस्ट्री सब्जेक्ट में भी पढ़ा होगा। सो आप क्या करते हो, पास्ट इवेंट्स के बारे में स्टडी करते हो। सो हिस्टोरिकल रिसर्च में भी आप कोई कल्चर्स के बारे में और you can say ethnographical research नहीं परफॉर्म करते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। So your correct option is option B qualitative study.
So students, this is the first part of your qualitative and quantitative research. हम कल के लेक्चर में इसका सेकेंड पार्ट भी देखेंगे। So I hope the concept of qualitative and quantitative research is clear to everyone and thank you for watching this video.